अंकल अंकल वनिला आइस क्रीम देना ये ले क्या अंकल ये क्या आपके यहां के आइस क्रीम हमेशब पिगली हुई होती है चाहिए तो ले नहीं तो पिगलने दे गर्मी में और मेरा दिमाग न खराब कर क्या हुआ बवारि लाल इस बच्चे पे क्यूं बरस रहे हो हाई और उपर से ये बिजली की लुका चुपीने मेरे फ्रीजर के भी पसी ने छुड़ा दिये हैं अरे देखने में तो नया लग रहा है फिर क्यूं ठत रहा है जले पे नमक नचिड को लाला जी बड़ा ब्रैंड देखके दो महिने पहले ही लिया है पर थोड़ी कर्मी क्या हुई इसकी कूलिंग कम हो गई और उपर से बिजली का बिल्तो एवरेस्ट की उचाईया छूरा है ऐसे बिजनेस कैसे चलेगा? बवारी तुने रॉकविल के ग्रीन फ्रीजर के बारे में नहीं सुना? ना? क्या खास है इस ग्रीन फ्रीजर में? बिजली की खपत कम और बिक्री ज्यादा क्यूंकि बिजली जाने पर दस घंटे का बैकप देता है वा, ये की ना तुमने गर्मी में शिमला वाली बात इधर आ, ये देख, made in India फ्रीजर है ये थ्रेपन प्रतिशत बिजली की बचट, दस घंटे का बैकप और कॉपर की कॉइल तो लीकेज का चांस नहीं और जंग भी नहीं पकड़ता और खास बात है कि कमपनी दस साल बॉडी पे और पात साल कंप्रेसर पे वारंटी दे रही है मतलब 10 साल टिंशिन फ्री आपको तो काफी पता है लाला जी तीन साल से यूज कर रहा हूँ कोई टिंशिन नहीं और बिजनेस बढ़िया चल रहा है बचत के तो क्या कहने भावी को गोवा गुमाने ले जा रहा हूँ मेरी मानो तो आप भी फ्रीजर बदल डालो बिजनेस की कसम लो अभी किये देता हूँ हेल्डो रॉक्वेल मैनी नीज वन सल्यूशन रॉक्वेल क्रीम फ्रीजर